ए, मैं थोड़ा अंदर की बात बता दूं, ये ममता दीदी का और शिबू सोरेन का अलायंस पहले से चल रहा है, लेकिन हम पार्टी को सशक्त करने के लिए, अपने वजूद को बनाए रखने के लिए वो सारा काम करेंगे जहां पर हमारा कार्यकर्ता काम कर रहे हैं। जो अलायंस है वो दो तरह का अलायंस है, एक जो विधानसभा के लिए अलग है, लोकसभा के लिए अलग है। हमारा मेन टारगेट है इस अलायंस के द्वारा बीजेपी को रोकना।
नमस्कार, आप देख रहे हैं darsh news. तृणमूल कांग्रेस के नवनिर्वाचित अध्यक्ष फिलमोन टोप्पो जो है हमारे साथ मौजूद है और जो है आ, ये पार्टी के संगठन के विस्तार को लेकर जो है जिस तरह से इन्होंने बात रखी है, ये बताइए कि पार्टी का जो संगठन है वो किस तरह से विस्तार करेंगे, जिस तरह से आपको एक जिम्मेवारी सौंपी गई है।
आज के परिवेश पे जो हमारी तृणमूल कांग्रेस टीम है काम कर रही है, लेकिन आने वाले लोकसभा और विधानसभा के चुनाव को मद्देनज़र रखते हुए हम ब्लॉक लेवल से जो है पार्टी विस्तार का काम शुरू करेंगे और हमारे कर्मठ जो हमारे वर्कर है उनमें जो भी कमियां हैं उसको हम पूरा करेंगे, क्योंकि ये आने वाले समय में जो इलेक्शन होने वाला है वो बहुत टफ होगा और उस इलेक्शन के लिए हमारी तैयारी बहुत ज़्यादा अच्छी है, लेकिन फिर भी उसमें हम धार देने का काम करेंगे और पूरी कोशिश करेंगे कि हमको TMC को स्थापित करना है।
अच्छा, लगातार देखा जा रहा था कि पार्टी जो है कहीं ना कहीं सुस्त नज़र आ रही थी, पार्टी को वो एक्टिव नहीं देखा जा रहा है, लेकिन अचानक से जो है आप लोगों की एक पार्टी एक्टिव हो गई।
ए, मैं थोड़ा अंदर की बात बता दूं, ये ममता दीदी का और शिबू सोरेन का अलायंस पहले से चल रहा है और हम ये झारखंड में जो अभी सरकार चल रही है उसको पहले से हम सपोर्ट करते रहे हैं और एक दूसरे के जो तालमेल के कारण ही हम बहुत जगह जहाँ पर झारखंड मुक्ति मोर्चा काम कर रहे हैं वहाँ पर हम काम नहीं कर रहे थे क्योंकि हम उसको उसके साथ में थे। लेकिन ये आने वाला समय जो इलेक्शन आ रहा है उसको देखते हुए हम सब जगह काम करते हुए भी उस जगह भी काम करेंगे जहां पर हमको ज़रूरत होता है। हमारा मेन टारगेट है इस अलायंस के द्वारा बीजेपी को रोकना और बीजेपी को हम ना केवल झारखंड में रोकेंगे, हम दिल्ली में भी रोकेंगे। इसलिए इस अलायंस के होते हुए भी हम सशक्त होकर के अभी झारखंड में काम करेंगे ताकि सेंटर में हमारा काम दिखने लगेगा और जो इंडिया है वो हमारा स्थापित करने का काम होगा।
फिलमोन जी, ये बताइए कि झारखंड में किस क्षेत्र में अपनी पार्टी को मजबूत देखते हैं?
आ, हमारा झारखंड जो स्टेट है वो दो तरह के लोगों से एक जुड़ाव उनका है।
एक तो, तो हमारा यहाँ पहले भी अब शहर में देखेगा तो बंगालियों की संख्या ज़्यादा थी, धीरे धीरे जो है बंगालियों की संख्या कम होती गई। और चूँकि तृणमूल कांग्रेस है वो वेस्ट बंगाल की टीम है, वेस्ट बंगाल में हमारा सरकार है, इसलिए हमारी जो काम है वो वेस्ट बंगाल से सटे हुए जितने भी ज़िले हैं, जामताड़ा हो जाइए, खरसावां हो जाइए, दुमका हो जाइए, इधर हम थोड़ा ज़्यादा काम कर रहे हैं और हमारा काम वहाँ दिखता है। चूँकि यहाँ के जो मेन प्रेस है वो हमको दिखाता नहीं है, इसलिए हम दिखते नहीं हैं, लेकिन हमारा काम जो है उन क्षेत्रों में जो सो से, हाँ हम काम कर रहे हैं, लेकिन
अच्छा, मतलब मतलब प्रेस नहीं दिखाता इसलिए नहीं दिख रहे हैं। मतलब कहने के आप मानते हैं कि प्रेस अगर दिखाता है तभी आपका काम दिखता है।
नहीं, ऐसा बात नहीं, हम काम कर रहे हैं, हमारा वहाँ इलेक्शन हमारा बढ़िया से होगा, लेकिन आप जो पूछ रहे हैं कि यहाँ पर धीमी गति से है, वो आपको नहीं दिख रहा है।
<laughs> अच्छा, तो अब क्या विचार है, किस तरह की रणनीति है आ, चुनाव को लेकर?
चुनाव को लेकर के देखिए, अभी हमारा जो अलायंस है वो दो तरह का अलायंस है, एक जो विधानसभा के लिए अलग है, लोकसभा के लिए अलग है। ऐसी परिस्थिति में हम जहाँ पर स्थापित होने जैसा है वहाँ पर हम इलेक्शन लड़ेंगे, और जहाँ पर जो है बीजेपी को हराना है और हमसे सशक्त पार्टी है तो हम उसको भी सहयोग करेंगे, क्योंकि हमारा दोनों जगह जो है अलायंस के हिसाब से हम पहले भी mamtabanerjee और शिबू सोरेन का अलायंस था, आगे भी रहेगा, लेकिन हम पार्टी को सशक्त करने के लिए, अपनी वजूद को बनाए रखने के लिए वो सारा काम करेंगे जहाँ पर हमारा कार्यकर्ता काम कर रहे
ठीक है, अलायंस के तौर पे तो आप काम कर रहे हैं, लेकिन सबसे बड़ी बात है कि सीट शेयरिंग को लेकर जो है एक बखेड़ा भी खड़ा हो सकता है, तो उस समय आप कितनी दमदार मौजूदगी प्रस्तुत करेंगे?
हैं। सीट शेयरिंग के लिए आला कमान काम करते हैं, हाँ। हमारी जो क्षेत्रीय पार्टी और भी लोग हैं उनके साथ बैठेंगे, लेकिन सीट शेयरिंग का काम जो है हमारे टॉप लेवल के, केंद्रीय लेवल के हमारे ममता दीदी समक्ष जो भी लोग हैं वो लोग करेंगे, लेकिन हम काम करेंगे और सशक्त काम करेंगे।
तो ये थे फिलमोन टोप्पो जी, जिन्होंने सारी बातों को रखा है, किस तरह से पार्टी को आगे बढ़ाना है, संगठन को मजबूत करना है, और इनका सबसे बड़ा लक्ष्य है बीजेपी को हटाना है केंद्र से और राज्य से भी। यानी कि फिलमोन टोप्पो ने जिस तरह से अपनी बातों को रखा है तो इससे प्रतीत होता है कि तृणमूल कांग्रेस जो है अब सक्रिय हो चला है और अपने संगठन विस्तार को लेकर कई कार्यक्रम जो है आने वाले दिन में आयोजित किए जाएंगे। darsh news के लिए मोहन कुमार।